आप सब बहुत अच्छे होंगे अभी हो रहा है शाम के साथ वजे के आसपास का टाइम में एट्यूशन बढ़ा के फ्री हो गई हूँ हम जा रहे हैं बेबी में मतलब मेरे माई के साइट से जो है ननी सी परी हमारी फैमिली में आई है सो चलिए जाते हैं मिलें और आदी को भी ले जारियों में साथ सो हम ऑस्पिटल तक जा रहे हैं क्यूंकि चीज एक्षन हुआ है सो अब ही फाइब देज पर वह जो है वह रहें रहेंगे उसके पार जो बेदी वाद से डिस्चार्ज होगा तो चलिए चलते हैं और लोग पहुंच गए हैं हॉस्पिटल और आदी देखे चोटी बेबी से मिलने के लिए एक शाय कर देखिए रखिए रखिए ऐसे आदी आदी कान जा लेओ अ ममा चोटी बेबी से मिलने उस्पिटल पहुंच गए थी और वहां पे बहुत सारे थी तो मुझे कैमरा उठाना अच्छा नहीं लगा था थोड़ी बहुत फिक्स है ज तोटी सी ननी सी परी जो मेरी बुआ जी के घर आई है और बहुत ही जादा प्यारी है तो बस हम थोड़ी देर ना कम से कम आदे से ए गंटा तक जो है वहीं बैठे रहे और बेबी के साथ टाइम स्पैन किया आदी बहुत कुछ हो रहा था बेबी को देखे और आठ सड़े आठ बजे के करीब जो है हम घर पहुँचे और गुड मॉर्निंग एवरीवन तो यह है नेक्स टे की शुरुवात हो रही है मॉर्निंग से सो आज जो है सफाई का दिन हमने निकाला था कपड़े वगेरा वाश कर दिये थे टाइम यहां पर दस साड़े दस बजे के आसपास हो रहा था तो मैं यहां पर थोड़ी बहुँच जो है कपड़ों की सैटिंग कर रही थी और बस एक दिन जो है बच्चा है बाकी नेक्स टे फंक्शन चुरू होने वाला है कल से जो है हम लोग बहुत बीजी हो जाएंगे तो आज सोचा की चली थोड़े बहुच जो सैटिंग है वो करके रखते हैं और आज सुबा से ही हम लोग उठके जो है काम पे लग गए थे सभी अपने अपने काम में लगे थे और husband भी और mother-in-law भी सारे घर के member और मैंने सोचा चली है मैं यह वाला काम कर लेती हूं कपड़े सेट करने का आदी जो है अभी वो सोया था तो उस बीच में मैंने सोचा वड़ावट से काम कर लूं तो सही रहता है अपने जो है सारे कपड़े वगरा वाश कर लिये थे मौनिंग में और सूख भी गए थे क्योंकि दूपना बहुत देज थी अभी दो तिन दिन से बहुत जादा गर्मी हो रखी है बारिश भी आ रही है बीच में बट humidity बहुत जादा है मैं बता नहीं सकते हूं बहुत जा जाता है तो रह जाता है काम फिर वक्त नहीं मिलता है कि आप जो है उस काम को कंप्लीट कर पाओ फिर बस आदी की काम में लग जाती हूं मैं का थोड़ी दिर अपने बापा के साथ खेल लेगा तो सही रहेगा तो बस यहां पर थोड़े बहुत कपड़े एना वाश की वे सेट कर रही हूं ताकि फिर यह हो कि उस दिन जो है फंक्शन वाले दिन थोड़ा-थोड़ा से जो डस्टिंग हो जारा है उसका काम में कर सकूं तो बस यहां पर सुबह से आज लगे थे तो बहुत जा थकावट भी फील हो रही थी इस टाइम पे तो अभी जो है लंच बनाएंगे और सिंपल सी दाल वैसे तो द्विगोने को डाल के रखी थी राजमा की अब देखते हैं क्यूंकि जब ऐसा हो ना क्यूंकि थक बहुत गए थे सारे सुबह से लगे थे सारे तो होता है यह थकावट हो जाती है और आजकल आदी का रूटीन बहुत चेंज हो गया है सुबह जो है वो हम लोगों के साथ ही उठ जाता है आजकल 6 बज़े उठ रहा है उस वज़े से सारे काम जो है ऐसे ही हो जाते हैं सुबह जल्दी उठके हो जाते हैं अब दस बज़े तक हम सारे काम करके फ्री हो जाते हैं उसके विज़े से हम भी जल्दी उठ जाते हैं होता है यह बच्चे जल्दी उठ जाये तो फिर उठना ही वड़ता है और यहाँ पर आदी को आप बस सभी रहे नहीं रहात अपने पापा के पास तो मैं थोड़े बह दे दे तो मैं का लंच बना दू फड़ावर से फिर थोड़ी देर जो है सारे सो जाएंगे रेस्ट कर लेंगे क्योंकि सब की हालत बहुत जादा घरापती होता है ना जब घर पे इस तरह कर कोई फंक्शन हो उससे पहले सफाईया करो और फिर फंक्शन के बाद तब भी कर दिया था क्योंकि आज सारा जो है टेबल वगएरा सब साफ किया था थोड़ी सी क्रोकरी उनिट भी वह भी क्लीन की थी तो उस वजह से सारे जो है जो मतलब क्रोकरी आइटम है वह मैंने वाश करके रखी थी कुछ-कुछ यूज होने वाली निकाल के रखी थी क्योंकि वाले दिन ना फिर नहीं निकाली जाती है चीज़े इस अचा पहले अगर प्रेपरेशन करके रखो तो ठीक रहता है मेरा शुरू से ही है और मेरी मदर इन लाउ उनका भी कि पहले अगर तैयारी होना फिर बाद में उस टाइम पे जो है फिर बहुत साथ आप डिस्टर्ब हो जाते हो इस बेटर की पहले से प्रेपरेशन हो तो ठीक रहता है तो यहां पर सेलेट बगएरा कट करें दाल में तड़का भी सासात लगा रही थी क्यूंकि आदी ना यह खीरा बहुत पसंद करता है तो उस वज़ए से जो मैं पहले काट के रख रही हूं कि अगर आ गय मुझे तो यहां पर थोड़ा सा ना प्यास भी कट करें सेलेट के लिए और चटनी भी खतम हो गई है हफते बर की बना रखी थी तो मुझे भी चटनी भी बनानी है और दही जमाने को रखा था नहीं तो फिर थोड़ा सा राइता भी बना लेना था क्योंकि भूख भी दिया था लंच भी अजल्दी बना रही हूं बारा सड़े बारा वजे के आसपासी टाइम हो रहा है तो राजमा मुझे ब्योने को डाली थी और इसके सासाती बरतन थे इन्हें भी में सैट कर रही हूं मॉनिंग के बरतन थे ठीक रहता है फड़ा पर से जो है जितने में मे चावल चड़ा दिया है अब बनाते हैं हफते बर की चटनी तो यह में बना के रख रही हूं खतम हो गई थी तो यह भी एक बहुत अच्छा सा आपका जो होता है गर्मे में बहुत मन करता है चटनी घाने का और मतलब बहुत सही रहती है पुदीने वाली तो आपके देती हूं बिना मिर्च वाली और वैसे भी अच्छी होती है बना के रखो तो कभी भी ब्रेक फास्ट में ले लो परांठे के साथ सैंड्विच के साथ ले लो किसी के साथ भी आप ले सकते हो और गुड इवनिंग एवरीवन सो यहां पे न शाम का टाइम मुरा है सब बजे थोड़ा पहु स्नेक खा लिया था और यहां पर चाय बन रही है यहां पर आदी की मेडिसीन आई थी तो वो चेक कर रही थी मैं तो सब का मन मतलब चाय पीने का कर रहा था भी आठ बजे के राउंड शाम को और तकावट आज बहुत जादा हो गे थी सब को तो सब न लंबा व्लॉग हो जाता है न आप लोग भी बोलते हैं कि काफी लंबा व्लॉग था इसके बात आपको मिलेंगे बहुत प्यारे प्यारे से फंक्शन वाले व्लॉग देखने को और किस तरह का वंक्शन है कैसा वंक्शन है वो में आपके साथ कल शेयर करूंगी कि exactly है किसक तो चाय मॉनिंग में भी ऐसा होता है और अभी भी जो है आज हमने लेट चाय बनाई क्यूंकि हम सारे वो लेट उटे थे उस वज़ा से जो है फिर चाय भी लेट बन रही है तो इसके बाद जो है आदी को नहलाने को पानी लगा दूंगी और सबजी वगरा ममी ने कट कर ली थी तो वो बना देंगे उसके बाद बस वही फिर कल के बाद हम बहुत बीजी होने वाले हैं बड़ सबसे अच्छी बात है कि हमारा जो आज का सपाई वगरा का काम था वो क्लीन हो गया वो साफ हो गया है और रूम वगरा सारे क्लीन हो चुके हैं कपड़े वगरा भी और अगर में चैन्ट पर आप पहली बाहर आ रहे हैं सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे जो लोग नय चुड़ रहे हैं उनका दिल से धन्यावाद मेरे व्लॉ का एंड करें हूं लॉट्स अफ लव गाईज